आप सभी को राधे राधे, जय श्री कृष्णा, श्री राधा वल्लभ, श्री हरिवंश। मेरी है ना एक्चुअली दो तीन दिन से मेरी तबीयत ठीक नहीं है, तीन दिनों से पिछले, और कुछ टेस्ट और होंगी तो पता लगेगा। बट मैं आज ऐसी बात आ, कहना चाह रहा हूँ कि जो शायद मुझे सोशल नेटवर्क पे नहीं करना चाहिए, और जिस बात से मतलब बोलते हुए भी मुझे बड़ा अजीब सा लग रहा है कि जीते ज़िंदगी चैन नहीं मिला, मरने के बाद भी पता नहीं चैन मिलेगा कि नहीं मिलेगा। मैं अपनी ख्वाहिश बता रहा था कि अगर बाई चांस देखिए शरीर है और मुझे कोई भी दिक्कत नहीं है, श्री जी ने मुझे जो कुछ भी दिया वो सब कबूल है मुझे, चाहे वो आ, उन्होंने चाहे मुझे ये रोग दिया या कुछ भी है, तो मुझे इस चीज़ से कोई भी दिक्कत नहीं है। <clears throat> पर जैसे घर वाले, जो चीज़ मेरे घर वालों को तीन दिन पहले फ़ोन आया था, तब से मैं थोड़ा सा माइंड में चीज़ें चलती हैं, आदमी परेशान तो हो ही जाता है, चाहे कितना भी घर परिवार छोड़ दे। मेरे घर पे फ़ोन आया था और मेरी मदर का कहना है कि मैंने तुझे जन्म दिया है और मैंने अपने खून से सींचा है तुझे, और अगर खुदा ना खास्ता तुझे कुछ हो जाता है या तू मतलब समझ सकते हो कि तू अगर तुझे कुछ हो जाएगा तो हम अपनी तरह, तू जैसे मैंने तुझे जन्म दिया था तू अपने आप को मुझे ही सौंप दियो, ये बोल दे तू अपनी वीडियो में कि तेरे मरने के बाद भी हम लोगों का वो रहेगा। तो मैं ऐसा तो कुछ बोलूँगा नहीं। मेरी इच्छा तो यही है कि अगर कभी बाई चांस फ्यूचर में भी कभी हो तो मेरी यही इच्छा है कि श्री यमुना जी का तट हो, प्यारा बंसी बट हो, मेरा सांवरा निकट हो जब प्राण तन से निकले। बट माँ की भी इच्छा है, मुझे समझ तो खैर कुछ भी नहीं आ रहा है कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, या अभी मैं ज़िंदा हूँ तब जाके ऐसी बातें करी जा रही है मेरे बारे में। सुन के ये दुख हुआ कि जीते ज़िंदगी तो चैन से रहने नहीं दिया, मरने के बाद भी क्या। पर कोई नहीं, मैं इस चीज़ के बारे में वो लोग भी सुन रहे हैं तो मैं उनको भी कहना चाहूँगा कि पहली बात तो ये कि मैं मरने वाला नहीं हूँ, ठीक है, इतनी जल्दी तो मैं नहीं जाऊँगा। और अभी मेरे कुछ कर्म हैं जो कट रहे हैं, जो श्री जी कर रही हैं। अगर हो भी जाता है ना तो मैं कह रहा हूँ कि जहाँ कल होता हूँ वहाँ आ जाए, मुझे इस चीज़ का डर नहीं है कि मैं मौत से रो रहा हूँ या मौत से परेशान होकर रो रहा हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। मेरे आंसू सिर्फ इसलिए है कि मतलब श्री जी कहाँ तुमने जन्म दिया मुझे और कैसे वो करा कि पूछने की जगह कभी कुछ कभी कुछ, इस टाइप से मत परेशान करो, जो करना है वो कर लो। पर इस बात को मैं सोचूं बाबा प्रेमानंद जी से एक बार इस बारे में ज़रूर मैं बात अपनी रखूँगा कि ये जो चीज़ है क्या मतलब मरने के बाद अगर शरीर को, मेरी तो इच्छा यही है कि यमुना जी पे ही वो हो और यमुना जी का मतलब जीते ज़िंदगी मैं पहला ऐसा व्यक्ति हूँ जो ये बात बोल रहा हूँ। पर जब घर वाले की तरफ से ये चीज़ आ रही है, वो लोग पता नहीं क्या लगा के बैठे हैं, उम्मीद ही छोड़ के बैठे हैं। मुझे अपनी श्री जी पे पूरा भरोसा है कि आज भी मरना है, आज से दस साल बाद भी मरना है। मैं दस साल ज़्यादा जी लूँगा तो क्या कर लूँगा, और दस साल पहले मर गया तो क्या कर दूँगा। तो मुझे मरने से कोई डर नहीं है। पर ये सब लोग जो लोग बोलते हैं ना कि भाई ये हो जाएगा वो हो जाएगा, अल्लाह का कुफ्र है, कहर है, तुम लोग खड़े खड़े देखना कि मैं तुम लोगों को इसी यहीं पे तुम लोगों को रिपोर्ट दिखाऊंगा कि कुछ नहीं हुआ, श्री जी ज़रूर कृपा करेगी, आज नहीं छः महीना, छः महीने नहीं साल भर लगेगा, पर श्री जी ज़रूर रिकवर करेगी। इतना मुझे अपने गोविंद पे, अपने ठाकुर जी पे भरोसा है। मेरा ये बात रखते समय अंदर से मैं कह रहा हूँ ना कि मतलब एक होता है ना कि दिल जलता है, वो दिल जल रहा था। तबीयत मेरी वैसी ख़राब थी, बाल थोड़े से बड़े हो गए थे तो ऐसे झड़ रहे थे जैसे हाथ में यूँ आ गए, तो फिर बाल फिर से हटाना पड़ा। मैं सोचा था श्री जी सब कृपा करेंगे तो हो जाएगा, कोई बात नहीं, ये तो शरीर है और इसका नाश तो होना है, बाल वाल तो क्या ही है। पर यही चीज़ है कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं क्या ना करूं। और ऐसी बातें जब सुनता हूं तो मुझे बहुत दुख होता है। आप लोग मेरा अच्छा नहीं चाह सकते तो मेरा बुरा भी मत चाहो। ऐसी बातें ये सिचुएशन में मैं खुद कह रहा हूँ कि चाहे मेरी माँ हो चाहे मेरे घर वाले हों, अगर तुम लोग ये सब बातें और ये जगत प्रपंच की बातें करोगे तो क्या तुम लोगों को लगता है कि आदमी और परेशान होगा और दुखी होगा? मन में इस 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 चीज़ से नहीं है तुम्हारे खिलाफ थोड़ा भी जो माँ का प्यार होगा वो भी आदमी के मन से निकल जाएगा, अगर इस हिसाब से तुम लोग बात करोगे या इस हिसाब से चीज़ें करोगे। इस हिसाब से मत करो, इतना मत, मतलब किसी को इतना टॉर्चर मत करो कि हाय लग जाए मेरी। मैं मैं कहता हूँ कि आप मेरी माँ हो, मेरी उम्र आपको लग जाए। मैं कह रहा हूँ श्री जी आप हमेशा खुश रहो, जैसा चाहो भगवान आपके साथ वैसा करे, आपके साथ सब कुछ अच्छा हो, मेरी ये दुआ है, मुझे कोई बैर नहीं है। और गुरुदेव भी कहते हैं कि माँ का स्थान बहुत ऊपर है। मुझे नहीं पता कि तुमने ये बात क्यों बोली और कैसे बोला, कैसे तुमने अपने दिल पे पत्थर रख के बोला या किसी के कहने पे बोला या कुछ ऐसा बोला या तुम्हें तुम्हें मुझसे प्रेम है इसलिए बोला। पर माँ ठीक है तुमने मुझे पैदा करा, या मैं तो माँ नहीं बोलता, हमारे में अम्मी ही बोलते हैं, अम्मी ने सच में मुझे पैदा करा, ठीक है, मुझे काफ़ी टाइम तक बड़ा भी करा और ठीक है सब कुछ करा, सबको अपने बच्चे सबको प्रेम होता है, पर ऐसी बातें मत बोलो कि जिससे मैं परेशान हूँ। अगर ऐसा देखो, अगर मैं अकेला होता तो मैं ये कदम नहीं उठाता, पर मुझे पता है ना कि आपके पास एक भाई है जो आपका ध्यान रख सकता है। मैं सब कुछ जान के कदम उठाया मैंने कि भाई भाई भी है और बहन भी है, तो आप लोगों को कोई दिक्कत ही नहीं है। आप लोगों को क्या दिक्कत है? आपको सब करने वाले हैं, आपको मेरी जगह एक बेटा है ही है। चलो अगर समझ आता मैं अकेला होता तो ये होता कि तुम्हारा करने वाला कोई नहीं है, तुम्हारा बुढ़ापा वो करने वाला नहीं है, तो समझ आता है। मैं ऐसे नहीं होता, मैं तो बात भी नहीं कर पाता हूँ क्योंकि मैं कुछ टाइम से बहुत ज़्यादा मैं खुद कुछ ऐसी चीज़ों से मैं डिप्रेस चल रहा हूँ। मेरी और भी चीज़ें हैं, दवाइयाँ वगैरह की वजह से मैं परेशान चलता ही हूँ। और भी काफ़ी सारी चीज़ें, मेरी सेवा वगैरह नहीं होती, उससे मैं परेशान हो जाता हूँ। काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं, रेंट वगैरह सब मेरे दिमाग में आता रहता है। तो उसके अलावा भी मेरे पास अम्मी, मेरे पास और भी चीज़ें हैं, तो उससे ऑलरेडी मैं थोड़ा सा वो हो जाता हूँ। तो फ्री प्लीज़ इस टाइप की बातें मत करो, नहीं अच्छा लगता है। क्योंकि मैं जाते समय भी या मतलब कुछ हो भी जाए तो ऐसे दिल में बैर लेके जाऊँ अपनी माँ के लिए, और ये बात तो अच्छा नहीं है ना। बस मैं इसके अलावा ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता हूँ। पब्लिक के सामने ये बात रखना नहीं चाहिए, पर मुझे लगा कि ये सब मेरे परिवार की तरह हैं। जितने भी लोग मेरे यूट्यूब पे हैं या कहीं से भी मुझे सुनते हैं, देखते हैं, ये सब लोग मेरे हर तरीके से खड़े होते हैं, मेरी हर तरीके से हेल्प करते हैं। इनफैक्ट एक व्यक्ति ने तो यहाँ तक कह दिया था कि भैया अगर आपको ज़रूरत है तो हम आपकी सेवा के लिए आ रहे हैं। एक बच्चा पता नहीं कहाँ दूर से था, उसका मैसेज आया था कि भैया अगर आपको सेवा की ज़रूरत हो तो हम आते हैं। पर उन्होंने मेरे से चाहे वो आए या ना आए, मेरे लिए इतना कहा बहुत है। मेरे लिए जो कितने लोगों ने दवाइयाँ बताई, योगा बताया, सब कुछ बताया, तो वो सब मुझसे प्रेम करते हैं इसलिए बताते हैं। मेरे कमेंट में देखना कि कमेंट में भी लिखा हुआ रहता है कि भैया आप जल्दी स्वस्थ होंगे, जल्दी ठीक होंगे। जो जिसको मानता है सबसे दुआ करा, किसी ने महादेव से, किसी ने गणपति बाबा से, किसी ने श्री जी से। तो ये सब लोग मुझसे बहुत प्रेम करते हैं और ये भी मेरे एक परिवार की तरह है। तो इसलिए मैंने ये अपनी बात रखी और मुझे लगता है कि सबको पता भी लगना चाहिए कि एक, एक व्यक्ति मेरे से आके कह रहा था कि मैं भी मुस्लिम से हिंदू बनना चाहता हूँ, तो उन्हें भी पता लगना चाहिए कि ज़िंदगी में क्या-क्या फेस करना पड़े, ताकि अगर एक बार आओ तो पलट के तो मैं देखो मेरी चाहे जान चली जाए मैं नहीं जाऊँगा, क्योंकि मुझे भरोसा है अपनी श्री जी पे। और ये मौत तो बहुत छोटी चीज़ है, अगर मैं इनसे कहूँ ना कि श्री जी मेरे ऊपर कृपा करो और मुझे ठीक कर दो, तो वो मुझे कर भी देंगी। पर मैं कभी भी अपने लिए कुछ नहीं मांगता। मैं जब आया था तब मैं कभी भी, मैंने ठाकुर जी से कभी अपने लिए कुछ नहीं मांगा, ना श्री जी से कभी मांगा कि मुझे ठीक कर दो, मेरे मुंह से कभी नहीं निकला। बस ये श्री जी कृपा करेगी, श्री जी की कृपा है, श्री जी जैसा करेगी वैसा अच्छा है, मेरे गोविंद जैसा करेंगे वैसा ठीक है। अब तो खैर मुझे श्री जी से ज़्यादा प्रेम होने लग गया, ठाकुर जी से तो है ही है, बट श्री जी की तरफ थोड़ा ज़्यादा झुकाव हो जाता है, क्योंकि वो हर तरफ, वो एक भजन में छोटा सा गाऊंगा, छाए काली घटाए तो क्या, तेरे आंचल के नीचे हूँ मैं, आगे आगे वो चलती रहे, अपनी श्यामा के पीछे हूँ मैं, राधा रानी मेरे साथ है, फिर डरने की क्या बात है, श्यामा प्यारी मेरे साथ है, मेरे डरने की क्या बात है। उनकी करुणा का वर्णन करूं, मेरी वाणी में वो दम नहीं। उनकी करुणा का वर्णन करूं, मेरी वाणी में वो दम नहीं। वो कराती मुलाकात है, मेरी लाडो की क्या बात है। जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा।